hello friends, मेरे चैनल में आपका swagat hai। आज मैं suit cutting करने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने ये सूट का कपड़ा फैला लिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर लंबाई का निशान लगाऊंगी। लंबाई का निशान मैंने अड़तीस इंच पर लगाया है और एक इंच सिलाई मार्जिन ले लेंगे। इसमें आधा इंच ऊपर कंधे की सिलाई में जाएगा और आधा इंच नीचे फोल्डिंग के लिए रख लूँगी। एक इंच हम सिलाई मार्जिन लेते हुए अड़तीस इंच पे निशान लगाएंगे। अब हम आर्म होल की लंबाई का निशान लगाएंगे। आर्म होल की लंबाई हमने साढ़े छः इंच पर लगाई है, क्योंकि साढ़े छः इंच पर इसलिए लगाई है क्योंकि नाइन्टी फाइव परसेंट तक लोग चौवालीस चेस्ट तक साढ़े छः इंच पर ही निशान लगाते हैं। और चौदह इंच पे हमने कमर का निशान लगाया है और इक्कीस इंच पे मैंने हिप का निशान लगाया है। और अब इनको सीधा कर लेंगे। अब हम ऊपर तीरे का निशान लगाएंगे। तीरे के निशान के लिए हमने, हमारा तीरा चौदह है तो हमने चौदह का आधा इंच सात ले लिया है। और हम आर्म होल का निशान लगाने के लिए सात में से एक इंच या आधा इंच कम करके निशान लगा, लगाएंगे। ये हम इसलिए लगाते हैं क्योंकि यहाँ पे हमारी आर्म होल में झोल ना आए, इसलिए यहाँ पे हम आधा इंच कम करके निशान लगाते हैं। अब हम इसे मिला लेंगे। अब हम अपनी चेस्ट का निशान लगाएंगे। यहाँ पर हमारा चालीस इंच और चालीस का आधा चौथा हिस्सा करना होता है। दस इंच पे निशान लगाया और कमर पे हमने नौ इंच पे निशान लगाया और हिप पे हमने चालीस का आधा वही चौथा हिस्सा दस पे निशान लगाया। अब हम इन्हें आपस में मिला लेंगे। और इसे नीचे तक इसे सीधे कर लेंगे। अब हम डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन लेते हुए, डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन लेते हुए इसे भी नीचे तक मिला लेंगे।
ये यहाँ पर फोल्डिंग के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा लिया हुआ है। अब हम आर्म होल की गोलाई दे देंगे। यहाँ पर डेढ़ इंच छोड़ते हुए गोलाई देंगे। अब हम इसी के अकॉर्डिंग इसे कट कर लेंगे। सिलाई मार्जिन लेते हुए इसे कट कर लेंगे। ये हमने कट कर लिया है। अब हम इसे पीछे का इसे फैलाएंगे और पीछे का हिस्सा कट कर लेंगे। इसी के अकॉर्डिंग इसे हम कट कर लेंगे। बस पीछे के हिस्से में आधा इंच एक्स्ट्रा रखते हुए हम इसे कट कर लेंगे। आधा इंच एक्स्ट्रा इसलिए रखते हैं क्योंकि हमारे कंधे आगे की तरफ ना झुकें, इसके लिए हम पीछे का हिस्सा आधा आधा इंच ज़्यादा रखते हैं। और यहाँ पे भी हम आधा इंच थोड़ा ज़्यादा गोलाई दे देंगे। आर्म होल हमारी आगे से पीछे की गोलाई आधे इंच एक्स्ट्रा होती है और इसी के अकॉर्डिंग हम इसे कट कर लेंगे। अब हम यहाँ पर थोड़ा सा कट कर लेंगे जिससे कि हमें कमर का और इस सिलाई का पता चले कि हमें यहाँ पर से फिटिंग लगानी है। और यहाँ पे भी हम कट कर लेंगे। अब हम दोनों को अलग कर लेंगे। अब हम बाजू का निशान लगाएंगे। इसके लिए हम बाजू के लिए हम ये कपड़ा फोल्ड करेंगे। अब हम बाजू की कटिंग करने के लिए हमने ये कपड़े को चार फोल्ड में तय कर लिया है और इसकी लंबाई है अट्ठारह इंच। हम एक इंच इसमें सिलाई मार्जिन एक्स्ट्रा रख लेंगे। आधा इंच नीचे फोल्डिंग के लिए और आधा इंच ऊपर कंधे जॉइंट करने के लिए हमने यहाँ पर एक इंच एक्स्ट्रा कपड़ा ले लिया है। अब हम इसे सीधा कर लेंगे और ऊपर ये आर्म होल की शेप देने के लिए हमने तीन इंच पे निशान लगाया है। यहाँ पर हम आर्म होल आर्म होल के हिसाब से ही हम इसकी गोलाई देंगे। अगर हमारी हमने आर्म होल साढ़े छः इंच रखा है तो हम यहाँ पे आधा इंच बढ़ा के ही रखेंगे। अब हम ऊपर से तीन इंच छोड़ते हुए इसकी गोलाई दे देंगे और नीचे हमारा बाजू की चौड़ाई है हमारी नौ इंच, तो इसका आधा कर लेंगे हम, साढ़े चार इंच पे हम निशान लगाएंगे और डेढ़ इंच हम सिलाई मार्जिन रख लेंगे और इसे हम मिला लेंगे। और यहाँ पे हमारा कपड़ा कम है तो इससे कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप जोड़ना चाहो तो जोड़ सकते हैं। मैं यहाँ पर कपड़ा जोड़ लूँगी और इसे हम इसी के अकॉर्डिंग कट कर लेंगे। यह हमने कट कर लिया है। अब हम यहाँ पे आगे की आर्म होल की गोलाई दे देंगे। यहाँ पर आधा इंच कट कर लेंगे। ये हमने यहाँ पर आधा इंच इसे कट कर लिया है। अब ये हमारी सूट की कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब इसे हम कट कर लेंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें और अपने अच्छे अच्छे कमेंट भी दें। Thank you.